सभी भाइयों को नमस्कार, स्वागत करते हैं आपके अपने चैनल सनसनीवाल dairy farm पर। आज का वीडियो लेके आ रहे हैं जी स्पेशल जो हमारी देसी नस्ल की गाय हैं उनके लिए, और उस गौशाला से कहूँ या उस आदमी के घर से कहूँ, वो गाय मैं आज आपको रिप्रेजेंट कर रहा हूँ जिन गायों को देख के पूरे हरियाणा ने, मैं कहूँगा जब नया नया गाय का क्रेज़ आया तो भाई साहब को देख के और इनकी गायों को देख के ही लोगों ने सीखा कि अच्छी गाय रखनी चाहिए, मेलों में पार्टिसिपेट कराना चाहिए और अच्छे गाय के प्रति मैं कहूँगा बहुत ज़्यादा जागरूकता भाई के यहाँ से आई। और एक हरियाणा में जब देसी गाय का नाम आता है तो मेरे ख्याल से कोई आदमी ऐसा होगा जो सबसे पहले नसीब भाई का नाम ना लेता हो। नसीब सिंह मुच्छल के नाम से मशहूर हैं और भाई को पूरा देश जानता है, पूरा वर्ल्ड जानता है। और वो गाय इनके पास हैं जो मैं कहूँगा लोगों को एक किस्म से अगर आ, कोई आदमी सोचता है कि जी सपने में कौन सी गाय दिखाई देती है तो सामने आप शांति को देख पा रहे हैं। ऐसी ऐसी गाय लोगों के सपनों में आने वाली गाय हैं ये, जिनको लोग ऐसा सोचते हैं कि हमारे घर भी ऐसी गाय हो। और नसीब भाई इतने प्रसिद्ध आदमी हैं जिनको पूरा वर्ल्ड जानता है देसी गाय के ऊपर। जब भी इन्होंने पहले भैंसों का काम करते थे तो भैंसों में भी बहुत शानदार जो है भैंसे रखते थे, और जब गोधन की बात करें तो गाय भी एक से बढ़ के एक इनके पास हैं। पूछेंगे भाई साहब से, बात करेंगे। भाई साहब नमस्कार।
नमस्कार भाई, नमस्कार सुरेंद्र।
तो नसीब भाई, सबसे पहले तो आप ये वीडियो सात रोड में ही बना रहे हैं, लेकिन बड़ा खुला खुला एरिया है, तो खुले एरिया की अपने को क्यों ज़रूरत पड़ी? आप तो घर ही रखते थे गाय पहले।
भाई गांव घरा रखा करता, थोड़ी पैरा में दिक्कत आने लगी थी और गांव में चरान की जगह थी कम।
अच्छा।
अब यो सेक्टर हिसार का पच्चीस अलाट हो रहा है, सरकार ने खाली करवा लिया।
ठीक है।
यहाँ चार सौ किले ज़मीन के थे और ये साइड में ये अपनी ज़मीन है डेढ़ किला।
ठीक है।
यार बोआ भाई बोआ छोटने।
हाँ हाँ।
तो यहाँ सवेरे आठ बजे लेता हूँ, शाम को पाँच बजे घर लेके जाता हूँ।
ठीक है। तो पैर पैर ठीक हो गए गायों के?
बिल्कुल पैर देखो आप, बिल्कुल फिट हो गए, सारे खुर जमा खराब हो गए थे।
हम्म हम्म।
बिल्कुल घुमाने से बहुत फर्क पड़ा, काफ़ी फर्क पड़ गया।
ठीक है।
और यहाँ ये ट्यूबवेल है, यहाँ ताज़ा पानी डाल देता हूँ। ये चरके डेढ़ बजे दो बजे अपना पानी पीने के लिए आ जाती है यहाँ।
ठीक है। ठीक है।
और शाम को फिर पाँच बजे अपने आप एक आवाज़ पर लगाते ही घर चली जा चल पड़ती है यहाँ से।
अच्छा, एक आवाज़ पे ही चली जाती है।
हाँ,
तो घर कितनी दूर पड़ेगा अपना यहाँ से?
डेढ़ किलोमीटर।
तो कोई दूर तो है नहीं, समस्या तो है नहीं।
ना कोई कोई समस्या को नहीं, किसी रास्ते की क्या की समस्या को नहीं, कोई ऊपरा परा कुछ नहीं, बस
तो गाय पहले से खुश भी हुई होंगी खुली थोड़ी।
बिल्कुल खुश हुई, बहुत खुश हो रही है।
ठीक है,
रूप भी देख लो, बाकी खुश है सारा सौदा। यो बछड़ा देख लो, जमा हो गया था बचे, ये बछड़ा मुंह खुरे आ गया था, उसके बाद ये दिक्कत बिल्कुल पैरा की बिल्कुल हो गई है।
बस। तो नसीब भाई, बछड़े की भी बात करेंगे, गाय की भी बात करेंगे। मेरे को पहले तो ये बताओ कि अभी अपने पास दुधारू गाय हैं या सब ड्राई हैं?
दुधारू दो घर पे गाय,
दो घर हैं, बाकी यहाँ पे जो खड़ी हैं।
ये सारी शांति तो अब की बार खाली रहेगी सात महीने की।
ठीक है, ठीक है,
रानी ढाई महीने में ब्याजेगी, वह परली है गुहाना वाली है, वह बिना रह गया उसका।
ठीक है, ठीक है। तो अभी ये ड्राई हैं जो आप तीनों देखेंगे।
हाँ हाँ हाँ
तो नसीब भाई, शांति जैसे कि सामने अपने खड़ी है, शांति के बारे में आप बात करें सबसे पहले तो कौन से मेलों में ये जीती है, कितने इनाम जीती है, कौन कौन सी कैटेगरी में इनाम जीती है, एक बार बताओगे शांति के बारे में?
भाई कुल मिला के इसके टोटल इनाम उन्नीस हो गए।
उन्नीस हो गए, ठीक है।
हाँ, जिसमें ऑल इंडिया के भी है, लोकल मेले भी है, राज्य स्तर के भी है, जिला स्तर के भी है, राष्ट्रीय स्तर के, सारे मेले हम कुल मिला के उन्नीस कंपटीशन जीत चुकी है।
हम्म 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 उन्नीस कंपटीशन जीत चुकी है।
हाँ,
तो वो कंपटीशन कौन से जीते? दूध के जीते, ड्राई के जीते, ब्यूटी के जीते?
ये टोटल लगा लो दूध में तो सारे जो इसके आठ सात है वो दूध में और इसमें एनडीए करनाल के है, दूध में और सुंदरता में दोनों इकट्ठे हुए तो लगते हैं इसके सारे।
ठीक है। हाँ, एक ही मेले में दूध में भी जीती और सुंदरता में भी जीती,
हाँ दोनों वे तो करनाल के इसके रिकॉर्ड नाम है, कम से कम छः मेडल लगते दूध में भी और सुंदरता में भी।
छह मेडल हैं। ठीक है, ठीक है। और और ड्राई में भी जीती है कहीं?
ड्राई में जीती हिसार अपने, और इसमें क्या झज्जर में, और पंजाब मुक्तसर है, पटियाला, पटाला, हाँ उन्नीस कर चुकी है।
ठीक है, ड्राई सारी जगह जीत चुकी है।
अब इसको संन्यास दुआ रखा है, बयानी डिक्लेयर करवा दिया था भाई अब शांति मेला में कोई कंपटीशन नहीं लड़ेगी आगे।
हम्म, कोई कंपटीशन नहीं लड़ेगी। देखिए जी, आप शांति को देख पा रहे हैं, वो गाय जैसा कि मैंने वीडियो के शुरू में कहा, वो ब्रीडर जिसको जिसको देख के लोगों में गाय पालने का दोबारा से चाव पैदा हुआ, और वो गाय जिसको देख के जो है लोगों को ये इच्छा होती थी कि ऐसी गाय भी हमारे घर पे हो। उन्नीस मेले जीत चुकी है। बहुत ही शानदार दूध की बात करें, ड्राई कैटेगरी की बात करें और milk ब्यूटी की बात करें, हर जगह जो है ये गाय चैंपियन है। एक जो गाय जिस जो गाय माता जिसे हम बोलते हैं, तो गौ माता इसीलिए बोला जाता है कि ये शांत भी होती हैं और जहाँ कहीं भी खड़ी होती हैं, जिस किसान के घर पे खड़ी होती हैं, उसका घर जो है ये धन से भर देती है। तो मैं बात कर रहा था गाय की, तो गाय वो जो है गोधन की बात करें तो जब किसान को बैल पालने होते थे तो भी ये कभी एक किसान का सिर नहीं झुकने देती थी। अब जब मेलों की बात आई है तो शांति से ज़्यादा सुंदर, ज़्यादा दुधारू और ज़्यादा से ज़्यादा मेले जीतने वाली गाय आज हरियाणा में कहीं भी किसी के पास भी नहीं खड़ी है। तो नसीब भाई ये बताओ कि कितना दूध ज़्यादा से ज़्यादा आज तक शांति ने रिकॉर्ड करवाया है?
इक्कीस आठ सौ तीस।
21 किलो 830 ग्राम दूध शांति का एच एल डी बी में है इक्कीस आठ सौ।
आठ सौ तीस। H L H L D का। हाँ जी, पहले उन्नीस पाँच सौ साठ था, उससे पहले सत्रह था।
अच्छा अच्छा तो ठीक है
सारे रिकॉर्ड अच्छा है ब्याता का पूरा उनका रिकॉर्ड है सारा।
ठीक है, इक्कीस किलो
इक्कीस आठ सौ तीस है सर।
इक्कीस किलो आठ सौ तीस ग्राम दूध दे के मेरे ख्याल से कोई गाय होगी हरियाणा में जो इससे ज़्यादा दूध वाली गाय हो। और लंबी वीडियो ज़रूर होगी लेकिन आपको बड़ा इंटरेस्ट रहेगा। ये वो गाय है जो एच एस बी हिसार स्पर्म बायोटेक पे एकमात्र जो है हरियाणा नस्ल का बुल हमारे पास खड़ा है वो, और वो इसी गाय का खड़ा है। इससे बेस्ट ऑप्शन हमारे पास था ही नहीं। नसीब भाई का इतना बड़ा नाम, शांति का इतना बड़ा नाम, और फिर उसका एच आठ सौ साठ का बछड़ा वो हमारे farm पे खड़ा है। कोई और लेने की ना तो कभी हरियाणा नस्ल का बुल इच्छा होती है, और शांति से बढ़ के कोई चीज़ हमें मिल भी नहीं सकती इसके कोख से पैदा हुआ। तो नसीब भाई वो बछड़ा भी आपने देखा, मैंने कल ही वीडियो मंगवा के दिखाई आपको, कैसा लगा बछड़ा?
हाँ बछड़ा बिल्कुल एक नंबर का तैयार है भाई, बहुत आठ सौ साठ का हो और दूध उसका रिकॉर्ड दुनिया में बेरा है, माँ का बेरा है।
हाँ हाँ ठीक है,
बच्चा बिल्कुल, और आने वाले उसके जो बच्चे आओगे बहुत टॉप क्वालिटी में आओगे।
बिल्कुल।
ये नहीं है कोई भाई झूठी दुकान है, किसी आप भोकी दे तो पकड़ा बाछड़ा और बता दिया फलानी का धकड़ा, कोई इसमें धोखाधड़ी को नहीं। तने भी देखे या मिला मैं भी देखी है सारी बार, तू घर भी आया वीडियो भी बनाई है, तो आप बिल्कुल ओरिजिनल ले गए हो।
बिल्कुल।
और ये बछड़ा है उससे छोटा, ये आठ सौ पचासी पचासी का,
बिल्कुल। एक बछड़ा, एक बछड़ा और देखिए जी, हम तो एक ही बछड़ा अपने farm पे रखना है, और वो जिसका नाम हमने चीता रखा है वो हमारे farm पे है। एक बछड़ा और जो है तैयार है नसीब भाई के पास, आठ सौ पचपन, आठ सौ पिचासी, एच आठ सौ पिचासी, ठीक है।
ये आठ सौ पचासी पचासी, हाँ हाँ जी,
तो एच आठ सौ पिचासी का क्या रिकॉर्ड है?
यो है बस आठ सौ साठ का ही मिलता जुलता है, एक के परिवार है इनका सारा।
एक ही परिवार के हैं, ठीक है।
हाँ हाँ दोनों हाँ
तो ये बछड़ा देखिए शांति का ही है, पिछले ब्यांत का है, इसके बाद दोबारा बच्चा नहीं दिया क्या?
हाँ पछड़ा का ना ना, तो जो बछड़ा ले गया उसके पीछे, उसके बाद तो बछड़ी दी है।
अच्छा, एक बछड़ी और भी दे चुके, ठीक है ठीक है।
हाँ या जो बछड़ी आने लग रही वो उधर से
तो ये देखिए जी, इसका कोई नाम नूम भी रखा है नसीब भाई?
ना, अभी कुछ नहीं रखा भाई।
तो जो भाई नस्ल सुधार करना चाहते हैं, मेरे ख्याल से नसीब भाई जो हैं वो शायद क्या पता बछड़े को बेचे ना बेचे, लेकिन मैं कहूँगा एक नस्ल सुधार में बड़ा अच्छा योगदान इस बछड़े का रहेगा।
ये देख
नसीब भाई भी का नंबर भी मैं दे रहा हूं, तो आप बछड़े के बारे में भी भाई साहब से बात कर सकते हैं। भाई साहब बछड़े का तो आप घर पे क्या करोगे, अगर कोई भाई लेगा तो
ना कोई भाई बढ़िया farmer लेगा तो देते हैं बढ़िया उसमें।
दे भी देंगे, ठीक है।
हाँ
तो नसीब भाई जैसे शांति देख ली, शांति का बछड़ा देख लिया, ये गाय कौन सी आ गई अपने आप आपके पास?
ये रानी है।
रानी है, ठीक है। ये तो मेरे ख्याल से जो उमरा से आई थी वही है,
हाँ उमरा से आई थी जो बयानी प्रदर्शनी में गई थी।
भिवानी प्रदर्शनी में गई थी। और भिवानी में पता नहीं मेले में क्या हुआ क्या नहीं हुआ, मैं उस टाइम पे नहीं था, लेकिन देखने वाले भाई बताते हैं कि शांति और इसके मुकाबले की कोई गाय उस मेले में खड़ी नहीं थी।
हाइट देखा, हाइट दिखा दे भाई गाय की कितनी देख,
बिल्कुल बहुत बढ़िया हाइट है। और उस मेले में थोड़ी बहुत गड़बड़ घोटाले भी हुए, लेकिन ये जो गाय हैं भारी हुआ है, भारी घोटाला हुआ है, लेकिन उसके बारे में हम बात नहीं करेंगे।
भारी घोटाला, भारी घोटाला
देखिए रानी नाम की गाय है, इसके रिकॉर्ड भी मैं पूछूंगा, कितनी सुंदर है। एक महीने में भी आएगी ना,
ना या डेढ़ में।
डेढ़ महीना बाकी है। देखिए जी एक बड़ा जो बैल होता है लगभग उसके बराबर खड़ी है गाय। इतनी बड़ी बड़ी गायें बहुत ही कम मिलती हैं और बहुत महंगे रेटों में ये गाय आई थी। और भाई साहब के पास भी आके काफ़ी अच्छे पैसे जो है इस गाय के लग रहे थे, लेकिन भाई साहब को चाव है, ब्रीडिंग पे का काम करते हैं, तो बहुत अच्छी गाय ये है। आ, भाई साहब इसका बताओ जी दूध वगैरह का क्या रिकॉर्ड है?
इसका दूध इसने दिया है अठारह उन्नीस किलो।
अठारह उन्नीस किलो, ठीक है।
हाँ इसने दिया दो ढाई महीने, फिर इसकी बच्ची बच्ची दी तड़ा हुआ गुजर गई थी।
अच्छा बच्ची एक्सपायर हो गई थी, ठीक है।
हाँ और जो इसका सिमन रखवा रखा है वो चित्ता का रखवा रखा आप वाला बुल का।
फिर अच्छा अपने ही बछड़े का है, ठीक है ठीक है ठीक है।
हाँ
चीता से प्रेग्नेंट है, देखिए डेढ़ महीने में बच्चा दे देगी और बहुत ही बढ़िया हाइट लेंथ देख पा रहे हैं आप। नीचे से अडर वगैरह की जो बनावट है वो बहुत अच्छी है, थड़ों का गैप भी बहुत अच्छा दिखाई दे रहा है। ये देखिए शराफत देखिए बिल्कुल बढ़िया, ये देखिए जी बहुत ही शानदार, बहुत ही शरीफ गाय है। तो नसीब भाई ये तो जो गाय आप देख रहे हैं ये तो बेचने वाली नहीं होगी अपनी?
ना ना अगर ना रानी के पैसे लग गए बेचूंगा ही भाई।
अच्छा बेचोगे, ठीक है, तो ठीक है
हाँ वो भाई बढ़िया नु कहोगा भाई हाँ ले मार गारंटी है, सारी चीज़ है, सारी चीज़ की गारंटी होगी देंगे।
ठीक है ठीक है।
हाँ
तो ये आ, एक रानी अपने आपा देख ली और ये एक ये बच्चिया इधर आ गई, ये कौन सी गाय की है?
ये शांति की इसी
ये शांति की है। ये कौन से बुल की है?
या इसकी आठ सौ पचासी की
ये भी आठ सौ पिचासी की है, ठीक है ठीक है। इस बार थोड़े कमजोर दिखाई दे रहे हैं पशु लंपी के कारण, ठीक है।
लप्पी आ गई थी। हाँ हाँ जमा मर के बची है।
मर के बच्चे देखिए बच्चिया लंपी आ गई थी, मेरे ख्याल से लंपी आई होगी तो फिर सारे पशुओं में आ गई होगी तो।
ना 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 थोड़ी थोड़ी इसमें रानी में आ गई थी, ठीक होगी, बाकी बछड़ी में ज़्यादा आ गई थी, यो इसमें कोनी आई, यो मुख रह गया था।
हाँ हाँ ठीक है ठीक है। एक एक गाय वो रही, वो उसके बारे में भी बताओगे?
हाँ ये गुआना से लिया था पिछले ब्याह।
पिछले ब्यांत में गोहाना से आई थी और इसकी बच्चिया भी शायद ये लाल कलर वाली है, ठीक है।
हाँ शाही वाला
तो ये नसीब भाई कितने दूध वाली है गाय?
ये भी भाई अपने तो उन्नीस काढ़ा है, लंबा काढ़ा रीप तक देवा है, बिना बयान का रह।
अभी भी दूध देती?
एक किलो दूध भी दे देगी।
एक महीना ब्याने का है, उन्नीस किलो दूध दिया है इसने, और आज भी एक किलो दूध जो है ये टाइम का दे रही है, ये देखिए।
इसकी बाछड़ी का छिक्की इसीलिए लगा रखी है चूँगा ही तो।
ठीक है ठीक है, बिल्कुल बिल्कुल सही बात है। तो नसीब भाई ये बताओ, बहुत सारे भाई आ, उसके नाम पे भी आप उस शांति के पास ही चलते हैं। भाई साहब से मैं ये पूछूंगा अभी कि बहुत सारे भाई गायों के नाम पे जो है गोरख धंधा भी कर रहे हैं, और क्या किया जाए कि गाय को हम सुरक्षित रखें, और क्या करना चाहिए कि किसान के, हर किसान के घर पे गाय बन जाए?
भाई गाय जिद बंदा है जिद यो आजकल लोगों ने देसी गाय का एक बिजनेस बना लिया, व्यापार चालू कर दिया।
हाँ हाँ
जो लोग ले रहे हैं, कुछ लोग तो लप्पी की बीमारी में ही देसी गाय बेच गए, खूब पैसे कमाए उन्होंने बेचे हैं।
हाँ हाँ ठीक है। हम्म हम्म
गाय के दो किलो दूध है, चार किलो दूध है, उसका बछड़ा बाछड़ी चादर छोड़ दी।
हम्म हम्म ठीक है
किसान को बोल दिया ये इसका बारह लीटर दूध है और या बाखड़ी हो गई या इसका तला बच्ची है।
ठीक है
उस बच्ची का कोई उनका रिकॉर्ड नहीं है।
ठीक है
और लोग वे धंधे चल रहे, लोग आगे झूठ कपट बोल के लोगों को गुमराह करके देसी गाय की बिक्री शुरू कर रखी है।
ठीक है
और मैं सबसे यही कहता हूँ, हर बार किसान भाइयान जितनी भी गऊ लेनी है, जमींदार के खूंटा पर जाओ, दो टाइम दूध नेपो, व्यापारी के चक्कर में ना उलझो, कोई ऑनलाइन ना मंगाओ किसी की गाय, बिल्कुल ना मंगाओ।
ठीक। ऑनलाइन भी ना मंगाए,
देसी गाय तो कदे भी नहीं मंगानी चाहिए, दो टाइम दूध के ले।
ठीक है, ये भी उसका स्वभाव का ही पता चल जाएगा घर जाओगे तो।
हाँ, क्योंकि गाय मेरे खूंटे कुछ है, आपके जाके कुछ रूप करेगी तो आपके दिल में यो पेट पाप रहो मेरे को गलत पशु दिया गया।
ठीक है ठीक है
लेकिन आप खुद दोहरा के खरीदोगे, हाथ फेर के दो टाइम दूध निकाल के, तो आपकी आत्मा शांत हो जाएगी, भाई वाकई में मेरे साथ गलत नहीं हुआ।
ठीक है ठीक है
क्योंकि जो लोग सही कर रहे हैं ना, वह फिर भी मान ले उस ने उनके साथ गलत हो रहा है।
हम्म हम्म ठीक है ठीक है।
हाँ
तो सही करने वाले भी हैं, गलत करने वाले भी हैं, दोनों तरह के हैं लोग।
हाँ, नहीं सही वाले के साथ तो ऊपरापन कर लेगी तो जाके गलत हो जाएगा ना सारा का।
बिल बिल्कुल बिल्कुल
इसीलिए मान ले जो आदमी जमींदार जुड़ रहे हैं उससे पशुओं से उनका हौसला डाउन चला जाता है।
बिल्कुल बिल्कुल।
लप्पी की बीमारी में लोग मेरे पास भी बहुत घने फोन आए, लेकिन मैंने किसी को गाय दिवाने से मना कर दिया, भाई अभी फिलहाल बीमारी चल रही है, मैं किसी को गाय नहीं दिलाऊंगा।
गाय देखो, गाय में ही ज़्यादा नुकसान हुआ है लंपी का,
हाँ, ज़्यादा भयंकर नुकसान हुआ है अपना तो पंजाब में ज़्यादा है, राजस्थान में उससे ज़्यादा, लेकिन हरियाणा में कम रहा है।
हरियाणा में कम रहा है।
हाँ, क्योंकि हरियाणा तक जब बीमारी आई लोगों ने पूरी गौर कर ली और उसके इलाज हो गए फटाफट आखिरी में।
हम्म हम्म इलाज भी मिल गए। बी, बीस बीस लाख के बछड़े भी मरे हैं पंजाब में, जो नागौरी थे दौड़ वाले।
हाँ हाँ हाँ, बिल्कुल बिल्कुल भारी राजस्थान में नुकसान हुआ है।
हाँ हाँ हाँ
और इसका मान लिया हरियाणा तक आई जब तो लोगों ने इसका इलाज ढूंढ लिया था और फिर नेट के जरिए लोगों ने फ्री दवाइयाँ बताई है, सेवा दी है, भैया दो या दो, तो वो चीज़ चल चालू रही है।
बिल्कुल बिल्कुल। हम्म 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 हम्म। तो नसीब भाई, गाय जैसे कि वैसे देखो हम बात करें, ये तो बात सही है, सोच समझ के लेनी चाहिए, लेकिन गाय घर बंदे इसका एक रीजन ये भी कारण बन सकता है कि आप अच्छा बीज रखवाएं, नस्ल सुधार करें, दुधारू बछड़ी होगी, दुधारू गाय होगी तो वो अपने आप ही बन जाए।
नस्ल तो अपने आप बदल जाएगी, लेकिन सरकार की तरफ से तो कोई सुविधा नहीं मिली।
हाँ हाँ।
आम आदमी के पास बछड़े हैं, सरकार ने तो हमें कुछ नहीं दिया किसानों को आज तक कोई भी चीज़ में
हाँ हाँ। हाँ हाँ। अच्छी गाय के बछड़े भी नहीं लेती सरकार।
ना ना नहीं ले रही आज तक, उन पर है ही को नहीं कोई भी चीज़।
हाँ हाँ हाँ।
ये मान ले आपका जो बछड़ा जा रहा है, आपके सीमन जो भी रखवा होगा बढ़िया, तो आगे उसका वंश आओगा और कुछ खागड़ है जिसका वंश बढ़िया है, दुधारू गाय के बछड़े हैं, तो ऐसे ही आगे वंश चलेगा नहीं।
हम्म हम्म हम्म।
जो लोग जुड़ेंगे वो जब भी तो रखेंगे नहीं गायें।
बिल्कुल बिल्कुल।
हाँ
हाँ, दूध वाली होगी तो ही बचेगी गाय, तो अभी बैल तो काम में आते नहीं है।
हाँ, ना ना ना।
बिल्कुल।
तो हमारी तो यह है जो देसी आदमी पशु पाले तो अपनी चाहे बाछड़ी ले लो, ध्यान तो लो, बढ़िया।
ठीक है ठीक है। तो ये देखिए जी, आज नसीब भाई के यहाँ वीडियो शूट किया हमने। शांति जो एक ऐसी गाय है जिसका नाम देसी नस्ल की गाय की जब भी गिनती होगी सुनहरे अक्षरों में शांति का भी नाम लिखा जाएगा। और एक गोधन के साथ ही एक गोपालक की जो है वो गिनती होती है, तो शांति का नाम पहले लिखा जाएगा और नसीब भाई का नाम शांति के बाद लिखा जाएगा, क्योंकि नसीब भाई को देसी गोपालन में शांति के कारण ही जो इतने आगे तक जो है भाई गए। क्यों भाई जी, गलत तो नहीं कहा कुछ?
ना, बिल्कुल बिल्कुल भाई,
क्योंकि एक पशुधन के साथ ही हमें जाना जाता है अगर।
बिल्कुल इसी इसे के उसमें चले हैं, इसके साथ चले हम तो बिल्कुल गौ माता के साथ हम चले।
बिल्कुल बिल्कुल, यही ये जहाँ लेके गई वहीं अब वहीं हम।
हाँ बिल्कुल बिल्कुल, वहीं अपना नाम एक न्यारी पहचान बना के यार मैडम।
बिल्कुल बिल्कुल। ठीक है दोस्तों, कैसा लगा वीडियो कमेंट्स करके ज़रूर बताना। और गाय के पालन जो करने वाले हैं, काफ़ी सारे बातें जो हैं भाई साहब से हमने हमें इस वीडियो में सीखने को मिली, चाहे वो नस्ल सुधार की हो, चाहे वो गायों को गोचरण धरती खुला छोड़ के जो है उनको खिलाने पिलाने की सुविधा हो, पानी दे दो और खुला देखिए गाय ऐसे खाती रहती हैं तो गाय के पैर भी ठीक रहेंगे, बीमारियां भी कम आएंगी। तो काफ़ी सारी बातें हैं छोटी छोटी, अगर आप ध्यान दोगे तो सीखने वाली, समझने वाली। और नसीब भाई के नंबर भी इस वीडियो में चलते रहे। जैसा कि इन्होंने बताया कि बछड़ा ये अगर कोई अच्छा पशुपालक होगा, जो अच्छा गोपालक होगा, जो ब्रीडिंग पे काम करता हो, उसके लिए ये बछड़ा भी दे देंगे। और गाय भी इन्होंने बताई कि एक गाय है इनके पास रानी नाम की, जो हो सकता है कि ये दे दें, तो आप इनसे संपर्क कर सकते हैं। कैसा लगा वीडियो कमेंट्स करके ज़रूर बताना। नमस्कार।